Hello everybody, this is Rahul Upadhyay signing in. ये class 2 के लिए वीडियो है। इस वीडियो में साइंस सब्जेक्ट का हम पहला चैप्टर देखने जा रहे हैं। तो चैप्टर का नाम है प्लांट्स अराउंड अस। हमारे आसपास के पेड़ पौधों के बारे में हम इस चैप्टर में जानेंगे। तो चलिए स्टार्टिंग से शुरुआत करते हैं। विजिट अ गार्डन, यानी कि गार्डन में हम जब जाते हैं, विजिट करते हैं, पहुंचते हैं वहाँ पर, तो you will see many plants there. तो जब आप लोग जाते हैं तो हम, आ, आप लोग क्या देखते हैं, प्लांट्स, आ, बहुत सारे पेड़ पौधे आपको गार्डन में दिखाई देते हैं। ठीक है, फिर हम देखते हैं next line, plants are of different shape and size. हम जब गार्डन में जाते हैं तो हमें जो पेड़ पौधे दिखाई देते हैं तो वो क्या होते हैं, कुछ बड़े होते हैं और कुछ छोटे होते हैं। देख सकते हैं इस पिक्चर में आपको कुछ पेड़ आपको बहुत बड़े दिखाई दे रहे हैं और कुछ पेड़ आपको, कुछ पेड़ पौधे आपको छोटे दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, तो ऐसा ही होता है। तो वही आपका इस चैप्टर में दिया हुआ है। Most plant are green in colour. ज़्यादातर जो प्लांट होते हैं, पेड़ पौधे होते हैं, वो हरे रंग के होते हैं। ठीक है, तो अब हम नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। आई होप आपको इतना समझ में आया होगा। विजिट अ गार्डन, हम जब गार्डन में जाते हैं तो हम देखते हैं कि हमारे आसपास बहुत सारे पेड़ पौधे हैं और सभी पेड़ पौधे अलग-अलग आकार के और साइज के होते हैं। ठीक है, और बहुत सारे पेड़ पौधे हरे होते हैं। तो चलिए हम नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। तो हम नेक्स्ट पेज पर आ चुके हैं। तो इस पेज पर हम देखेंगे काइंड्स ऑफ प्लांट्स। हम पेड़ पौधों के प्रकार के बारे में समझेंगे। तो सबसे पहले हम चलते हैं ट्री पर। ठीक है, तो ट्री कैसे होते हैं देख लेते हैं। देखिए, tree are very big and strong plants. जो पेड़ होते हैं बहुत ही बड़े और ताकतवर होते हैं। देख रहे हैं आप, एक ये बनियान का ट्री है, बरगद का पेड़ है, जो देखने में बहुत बड़ा है और विशाल है और स्ट्रांग भी है। आगे देखते हैं, they have a thick and hard stem called the trunk. इसमें जो है इनके जो तने होते हैं वो बहुत मोटे और मजबूत होते हैं। ठीक है, जिनको हम क्या बोलते हैं, ट्रंक बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Trees have many branches covered with leaves. They often bear flower and fruits.
ये जो इनके शाखाएँ होती हैं वो पूरी पत्तों से ढकी हुई होती है, है ना। जो पेड़ होते हैं उनके जो शाखाएँ होती हैं वो पत्तों से ढकी हुई होती है और कभी-कभी इन शाखाओं पे, इन शाखाओं पे क्या आते हैं, फूल आते हैं और फल आते हैं, ठीक है। Some trees grow tall and some spread out. कुछ पेड़ क्या होते हैं, कुछ बहुत ऊँचे चले जाते हैं और कुछ स्प्रेड हो जाते हैं यानी फैल जाते हैं। जैसे आपको कोकोनट का आप ट्री देख रहे हैं, ये बिल्कुल सीधा लंबा ग्रो हो रहा है, बट यहाँ बनियान का आप जो ट्री देख रहे हैं और गुलमोहर का जो ट्री है वो थोड़ी ऊंचाई पर जाने के बाद स्प्रेड हो गया है, फैल गया है, ठीक है। तो I hope आपको ट्री समझ में आया होगा पूरा। नेक्स्ट हम चलते हैं shrub. Shrub are smaller and weaker than tree. Shrub जो होते हैं वो ट्री से थोड़े से छोटे और हल्के से ही कमज़ोर होते हैं। A shrub has many thin and soft stems. Many branches come out of them. इनके जो सर्व होते हैं, इनके जो, अ, सर्व के जो तने होते हैं वो बहुत ही पतले होते हैं, ठीक है, और सॉफ्ट होते हैं। जैसे एक एग्जांपल आपके सामने रोज़ का है, ठीक है। तो इसके जो तने आप लोग देख रहे हैं वो कैसे हैं, बिल्कुल पतले से हैं और वीक हैं, है ना, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है। और इनकी जो शाखाएँ होती हैं वह बहुत होती हैं, देख रहे हैं बहुत अलग-अलग निकलती जा रही है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं herb. Herbs are very small and weak plants. Herb क्या होते हैं, बहुत ही छोटे होते हैं और वीक होते हैं। एक एग्जांपल स्पिनच का है, ठीक है, पालक का। और they have soft thin and green stem. इनकी जो, अ, तना होता है, इनका जो तम-, तना होता है वो बहुत ही सॉफ्ट होता है, मुलायम होता है, पतला होता है और हरे रंग का होता है। ऑल ग्रासेस आर हर्ब्स. जितनी भी घासें होती हैं वो क्या होती हैं, हर्ब्स कहलाती हैं, ठीक है। आसपास जितनी भी आप घासें देखते होंगी, देखते होंगे वो सभी हर्ब्स कहलाती हैं। तो लास्ट वन है climbers. Some plants are very long but they are also very thin and weak. कुछ प्लांट जो होते हैं बहुत ही लंबे होते हैं, पर वो क्या होते हैं, कमज़ोर होते हैं, पतले होते हैं। उनके तने जो होते हैं बहुत ही पतले होते हैं और कमज़ोर होते हैं। They can not stand on their own, वो अपने आप नहीं खड़े हो सकते हैं। तो उनको क्या करने, उनको क्या ज़रूरत होगी? They need support to stand and grow. उन्हें बढ़ने के लिए, ग्रो करने के लिए उन्हें सहारे की ज़रूरत होती है। तो वो such plants are called climber. ऐसे प्लांट को हम क्या बोलते हैं? क्लिम्बर्स बोलते हैं। Climbers take support of wall, sticks और अदर प्लांट्स टू ग्रो। क्लिम्बर को सहारे के लिए दीवार की, लकड़ी की और अदर किसी चीज़ों की ज़रूरत होती है सहारा, सहारा लेने के लिए और ग्रो करने के लिए। ये आपका हाफ ऑफ चैप्टर था।
So that's all for this video. If you have any question and doubt, just need to shoot that in the comment box. Okay, so this is Rahul Upadhyay signing off. Thank you.